नमस्कार किसान भाइयों, मैं Arvind tomar, आप देख रहे हैं AK KHETI JANKARI YouTube channel. किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो मिर्च की फसल है उसमें माइट के पौधे किस तरह से पहचानें और माइट को कंट्रोल करने की एक बायो माइटीसाइड दवा के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आपकी शिमला मिर्च है और पतली मिर्च है, उसमें अगर माइट लगी हुई है तो उसे किस तरह से पहचानेंगे और माइट की जो बायो केमिकल है उसको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। वह किस कंपनी की दवा है, कितनी मात्रा में हम उसका उपयोग करेंगे अपनी शिमला मिर्च की क्रॉप में और पतली मिर्च की क्रॉप में किस तरह से उपयोग करेंगे, आज की वीडियो में हम इस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। परंतु उससे पहले जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए हुए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, जिन्होंने शिमला मिर्च की क्रॉप और पतली मिर्च की क्रॉप कर रखी है, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें, जिससे आने वाली वीडियो का आपको तुरंत नोटिफिकेशन किसान भाइयों मिल सके। अगर हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ सकते हैं। किसान भाइयों, ज़्यादा कुछ ना भटकाते हुए आते हैं अपने मेन टॉपिक पर। जैसा कि आप साइड में जो वीडियो देख रहे हैं, जो वीडियो आप देख रहे हैं, यह जो है जो पौधे हैं आप देख रहे हैं पतली मिर्च की फसल में, यह जो है माइट ग्रसित पौधे हैं। माइट ग्रसित पौधे जो होते हैं उनकी जो पत्तियां हैं आप देख सकते हैं नीचे की तरफ नाव बन जाती है और पौधे की ग्रोथ है वो रुक जाती है। और जैसा कि आप देख रहे हैं जो पौधा है बिल्कुल जो बढ़वार नहीं करता है और उसमें फूल और फल भी बहुत कम देखने को मिलता है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इस तरह के पौधे हमारे जो है शिमला मिर्च तथा पतली मिर्च की फसल में देखने को मिलते हैं। किसान भाई, इस तरह के अगर जो पौधे हैं, अगर आपकी शिमला मिर्च है और पतली मिर्च है उसमें अगर दिखाई दे तो आप समझ जाएं ये माइट ग्रसित पौधे हैं। माइट को कंट्रोल करने की अगर हम दवा की जब हम बात करें तो माइट को कंट्रोल करने के लिए स्काईलार्क इंडिया एग्रीटेक का एक बेहतरीन माइटीसाइड आता है जो बायो माइटीसाइड है मिटको। जैसा कि आप साइड में देख रहे हैं, यह जो मिटको नाम की जो दवा है इसे आप अपनी शिमला मिर्च तथा पतली मिर्च में जो है माइट कंट्रोल करने के लिए अगर इसका स्प्रे करते हैं, अगर आपकी 15 लीटर वाली टंकी है तो उसमें आप 20 से 25 एम एल प्रति टंकी के अनुसार अगर इस मिटको प्लस का अगर उपयोग करते हैं अपनी शिमला मिर्च तथा पतली मिर्च की क्रॉप में, तो माइट वाले जो पौधे हैं 5 से 6 दिन में वह उनकी जो नई कलियां निकलेंगी वो स्वस्थ निकलेंगी, अच्छी निकलेंगी। तो आपके शिमला मिर्च की फसल में और पतली मिर्च की फसल में जो माइट ग्रसित पौधे हैं वो 5 से 6 दिन में आपके ठीक हो जाएंगे और जो आपकी शिमला मिर्च तथा पतली मिर्च की जो फसल है हरी भरी दिखाई देगी और किसी भी प्रकार की जो है माइट है आपकी शिमला मिर्च तथा पतली मिर्च में दिखाई नहीं देगी। प्रयोग करते समय अगर हम सावधानी की जब बात करें तो प्रयोग करते समय आप साफ पानी का यूज करें और इसे आप 20 से 25 एम एल प्रति टंकी के हिसाब से इसका शाम के समय अगर स्प्रे करते हैं तो जो है मिटको प्लस का रिजल्ट स्काईलार्क इंडिया एग्रीटेक की जो मिटको नाम की दवा है, ये माइटीसाइड जो है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमारी शिमला मिर्च तथा पतली मिर्ची की फसल में माइट कंट्रोल करने में काम करता है। तो किसान भाइयों, अगर इसका उपयोग करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप अपनी शिमला मिर्च तथा पतली मिर्च से माइट कंट्रोल करने में कामयाब हो सकते हैं। अगर ये मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी है, अगर आपका कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें और बाकी अगर और वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय किसान जय जवान।